दोस्तों नमस्कार। आज के हमारे इस video में हम आपको जानकारी देंगे कि अगर आपके dog के पैर में कोई तकलीफ़ है तो उसका हम क्या इलाज करें। देखिए, जब भी हमें लगता है कि हमारा dog लंगड़ा के चल रहा है, लड़खड़ा के चल रहा है, तो हम पहले तो उसको एग्जामिन करें कि जिस पैर से वो लंगड़ा रहा है क्या उस पर चोट तो नहीं लगी हुई है, या उसके चोट की हिस्ट्री जैसे दीवार से कूदा हो या टेबल से कूदा हो और उसकी वजह से हमें लगता है कि कहीं खिंचाव आ गया हो, तो वो स्थिति भी हो सकती है। इसके अलावा अगर डिसलोकेट हो जाए या फ्रैक्चर हो जाए, यानी हमें वो हाथ ही ना लगाने दे, और जब हाथ लगा करके हम हिला भी लेते हैं तो अंदर से चर-चर किसी आवाज़ आती है, कई बार वहाँ पर सूजन ज़्यादा आ जाती है, तो ऐसी कंडीशन में हमें एक्सरे करवाना चाहिए, हमारे नज़दीकी वेट से सलाह लेकर के और उनके हिसाब से इलाज करवाना चाहिए। लेकिन अगर मान लीजिए कि चरचर की आवाज़ भी नहीं आ रही, ज़्यादा दर्द नहीं है, उसके बावजूद लंगड़ा के चल रहा है, तो हम इलाज अपने आप कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्या इलाज करना है। इलाज के लिए हमें एक भगोने में पानी लेना है और उस पानी को गर्म करना है। जब वो गर्म हो रहा है उस समय हमें काला नमक आधा चम्मच उसमें डाल देना है, यानी पानी में नमक डाल करके उसे उबालेंगे। और जब एक दो उबाल आ जाए, हमें लगता है कि पानी उबलने लग गया है, तब हम उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और इतना ठंडा करेंगे कि डोगी की बॉडी पे आसानी से उसे मला जा सके, उससे धोया जा सके। ये काम हमें सुबह और शाम दोनों समय करना है। इसके बाद मार्केट में एक विशेष प्रकार की सिरप आती है जिसका नाम है न्यूरोकाइंड पेट। ये जितने भी न्यूरो से संबंधित तकलीफ़ें होती है उसमें बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट है। और हमें अगर puppy छोटा है तो उसके वज़न को आधा करके एमएल में कन्वर्ट करना है। मान लीजिए चार किलो का है तो दो एमएल हमें सुबह देना है, दो एमएल शाम को देना है। अगर दस किलो का है तो पाँच एमएल सुबह देना है और पाँच एमएल शाम को देना है। इसके अलावा वज़न के हिसाब से हम कन्वर्ट करते रहेंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जो मात्रा है वो दस एमएल सुबह और दस एमएल शाम को ही देना है, चाहे कितना ही बड़ा dog है। और हमें ये कंटिन्यूसली चार पाँच दिन तक लगातार देते रहना है, बहुत ही जल्द आराम मिल जाएगा। इसके अलावा मार्केट में मेलोक्सिकाम की एक च्यूएबल टेबलेट मिलती है जिसका नाम है मेटाफ्लेम, जो आप स्क्रीन पे पिक देख रहे हैं। मेटाफ्लेम वन एम जी की आती है और दस किलो बॉडी वेट पे एक टेबलेट दी जाती है। लेकिन इसका हमें ध्यान रखना है, ये दिन में एक बार देनी है, प्रेग्नेंट dog को देनी नहीं है, और जो दूध मिल्किंग में है हमारी फीमेल dog उसको भी नहीं देनी है। तो चार किलो से छोटे वजन वाले पपीज़ को भी ये टेबलेट नहीं देनी है। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। इसके अलावा जो भी आप इलाज अपने घर पे कर रहे हैं, अपने नज़दीकी वेट की सलाह से कर लें तो बहुत ही शानदार रहेगा, ताकि जब भी कोई प्रॉब्लम हो तो हम उनसे कंसल्ट करके उन्हें दिखा सकें। धन्यवाद।